24 के सत्र सुभारंब के उसर पर स्वागत करता हूँ अयुद्या में प्रभु स्री राम लला की भब्य प्रांट पर्तिष्था समारों के सकुसल संपन होने की हिर्दै से बढ़ाई देता हूँ और आज से प्रारंब हो रहे वर्स 2024 के उत्तर प्रदेश विधान मंडल सत्र सुभारंब के उसर पर सभी मानने सदस्यों का भी मैं हिर्दै से स्वागत करता हूँ सत्र का सुभारंब अभी कुछ देर बाद मन्य राज्यपाल जी के अविभासन से होगा अईवासन सरकार की उपलब्धियों और भावी योजनाओं का एक बहुत महत्तुकून दस्तावेज होता है और किसी भी सत्र के वर्स के सुभारंब का पहला जो बिजनेस होता है वहाँ विधान मंडल में मान्य राज्यपाल के इवासन से ही सुरू होता है बज़ट सत्र है तो वर्स 2024-25 का बज़ट भी इस दौरान उत्तरप्रदेश विधान मंडल में प्रस्तुत होगा और वर्स भर के आईबे को लेकर के सदन में चर्चा होगी सत्र प्रारंब होने के पहले दल्य नेताओं से समंधित बैठक और उससे पूर्व बिजनेस एडवाईजरी कमिटी की बैठक भी संपन होकर के जो कारियोजनाय तैव हुई है उसके उनसार सरकार ने अपनी पूरी तैयारी भी की है उत्तरप्रदेश विधान मंडल 25 करोड जनता जनारदन की आसा आकांसाओं और अपिक्साओं का इक केंद्र है जनता से जुड़ीवे हर सुक दुख से जुड़ीवी घटनाओं को उल्लास और विलास विसाद से जुड़ीवी घटनाओं का इस साक्सी है मुझे प्रसंता है कि उत्तरप्रदेश विधान मंडल पिछले पांच-छे वर्सों के अंदर लोक्तंत्र के एक महत्वपूर्ण स्थम्ब के रूप में अपनी सकारात्मक चर्चा के लिए जाना जा रहा है सकारात्मक मुद्दों पर विकास से जुड़ेवे मुद्दों पर हर मानने सदस्य अपनी बात को सदन में रखने के लिए उत्सुक दिखाई देता है और मैं इस उसर पर अपने पिपक्सी मित्रों से भी इस बारे में अपील करूँगा कि जो मानने सदस्यों की भावनाएं हैं उसे दल्ली सीमाओं से अलग हट करके प्रदेश के विकास के लिए बिधान सभा या बिधान परिस्द को हमने हमें एक सकारात्मक चर्चा का केंद्र बनाने किया उसकता है और उस दिस से यह सत्र हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण सत्र होगा राजिपाल जी के विभासन पर चर्चा होगी उसका जवाब भी सरकार की तरब से जाएगा बजट पर चर्चा होगी मानने सदस्यों को अपनी राए इन दोनों महत्वपूर्ण मुत्तों पर और अंदान मांगों पर रखने का उसर प्राप्त होगा इसके लावा अपने अपनी बिधान सभा छेत्र से जुड़े भी या प्रदेश के विकास से जुड़ी भी महत्वपूर्ण बातों को सदन के समक से रखने का भी औसर मानने सदस्यों को प्राप्त होगा मुझे बिस्वास है कि जो एक सकारात्मक माहूल प्रदेश के बारे में बना है देश में दुनिया में उस सकारात्मक माहूल का लाब विरोधी दल भी लेकर के एक सकारात्मक चर्चा का केंद्र विधान मंडल को बनाने में अपना योगदान देंगे हमने कल भी दल्य नेताओं की बैठक में इस बारे में बहुत पस्पस टूप से कहा है कि सरकार हर विधान मंडल की कारवाई का हिस्सा बनने वाले हर मुद्वे पर चर्चा के लिए भी तयार है और उसका जो तथ्यपरक और सही जानकारी होगी उसको सदन के समक्स रखने और मानने सदस्यों का उगत कराने के लिए फूरी तरह तयार है मैं एक बार फिर से उत्तरप्रदेश विधान मंडल की वर्स तौजार चौबीस के सत्रप सुभारंब के उसर पर सभी मानने सदस्यों को इर्दैसे स्वागत करता हूँ उन्हें उत्तरप्रदेश विधान मंडल की कारवाई को सुचारू और नियम संगत तरीके से आगे बढ़ाने के लिए उन सब का अववान करता हूँ लोगतंत्र के उन मुल्यों और आदर्सों के अंडूप सत्र की कारवाई को प्रभावी तंग से आगे बढ़ाने मैं उनके सकारात्मक योगदान की भी अपिक्सा रखता हूँ और उत्तरप्रदेश ने आदर्णिय प्रधान मंत्री जी के मार्ग दर्सन में 22 जनवरी 2024 को अयोत्या में प्रभु स्री राम लला के 500 वर्सों के उपरांट एक लंबे अंतराल के उपरांट भव्य प्रांट प्रतिष्टा समारो कि सकुसलु संपन्न होने और प्रतिजिन लाखों की संख्या में सरधालु जनों का अयोत्या धाम में आगमन और उनके सकुसल दर्सन करने के सकारत्मक माहूल काल आप भी हमारे सभी मानने सदस्चेकन उठाएंगे इस पूरा विश्वास के साथ मैं विधान मंडल के नए सत्र सुभारंब के आउसर पर आप सभी का भी हर्दे से अईवादन करता हूँ धन्यबाद जैहिं झाल आप भी हर्दे से अईवादन करता हूँ